CBSE ने बुधवार को दसवीं का मैथ्स और बारहवीं का इकोनॉमिक्स का एग्ज़ाम दोबारा करवाने की घोषणा की थी। हालांकि इस पर CBSE ने एग्ज़ाम की तारीख की घोषणा नहीं की थी। सूत्रों के मुताबिक क्लास टेंथ का मैथ्स का एग्ज़ाम 26 अप्रैल को हो सकता है, जबकि बारहवीं इकोनॉमिक्स का एग्ज़ाम 24 अप्रैल को हो सकता है। CBSE के इस फैसले से 16 लाख से भी ज़्यादा छात्र प्रभावित हुए हैं। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा है कि CBSE ने पेपर लीक रोकने के लिए कड़े कदम उठाए हैं। बोर्ड एग्ज़ाम के पेपर में नया पैटर्न अपनाने की तैयारी करी जा रही है, ताकि पेपर लीक जैसी घटनाएं दोबारा ना हो। पुलिस ने इस मामले में दो केस दर्ज कर लिए हैं। इनकी जांच के लिए एसआईटी का भी गठन किया गया है। cbse paper leak मामले में गुरुवार को केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर और रविशंकर प्रसाद ने मीडिया को संबोधित किया। जावड़ेकर ने CBSE के साफ सुथरे रिकॉर्ड का बचाव किया और दिल्ली पुलिस की जांच में भरोसा जताया। इस तरह की और भी जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही अपने वीडियोस और आइडियाज़ आप हमारे साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you.